Hey, what's up everybody? My name is Karan and welcome back to my channel again. My channel name is Exam Tapri. Hope everyone is fine and fit and take care of them and their uh, their loving ones. तो गाइज़ uh, बात कुछ ऐसी है कि ये वाला जो वीडियो मैं बना रहा हूँ ये थोड़ा सा मुझे कहीं ना कहीं पेरेंट्स और बच्चों से बात करके मुझे ये रियलाइज़ हुआ है कि कहीं ना कहीं जो बच्चे जो ब्रांच ले रहे हैं वो बस एक भेड़ चाल के चक्कर में पीछे पीछे भाग भाग के ले ले रहे हैं। मतलब सब सीएस ले रहे हैं तो अगर हमको कहीं पे कुछ और मिल रहा है, कहीं पे हमको सिविल मिल रहा है, मैकेनिकल मिल रहा है, तो हमको वो नहीं लेना है, हमको बस कंप्यूटर साइंस चाहिए, चाहे उसके लिए हमें कॉलेज चेंज करना पड़े या भले ही उस कॉलेज का बहुत अच्छा रिकॉर्ड हो प्लेसमेंट में, सिविल में या मैकेनिकल में या मैकाट्रॉनिक्स में, लेकिन हमको वहाँ पे नहीं जाना। हमको तो बस वहाँ भागना है जहाँ सीएस और चाहे उसकी कोई भी स्पेशलाइजेशन ब्रांचेस मिल जाए, जहाँ मतलब जहाँ सीएस लिखा हो पहले और उसके बाद स्पेशलाइजेशन ब्रांचेस लिखी हुई हो। तो एक इस तरीके की होड़ है बच्चों के बीच में। अभी कुछ काउंसलिंग के सेशन बचे हुए हैं तो मैं बच्चों को बता दूं कि भैया कि आप किस तरीके से अब प्लान कर सकते हैं। तो साथ ही साथ कुछ लोग कुछ एप्लीकेशन ओपन भी है तो उनके बारे में मैं आपको बता दूं। लेकिन सबसे पहले thank you so much, आप लोग मेरा चैनल देखते हैं, सब्सक्राइब किया हुआ है बहुत सारे लोगों ने, तो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा मतलब सब्सक्राइबर सब्सक्राइबर बढ़ रहे हैं मेरे, तो आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद इसके लिए। तो जिन्होंने अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है यार, लगभग मैं देख रहा था लगभग एटी परसेंट जो लोग हैं वो सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो यार ऐसा कुछ नहीं है, इसमें आपका नुकसान तो है ही नहीं, आपको नॉलेज ही मिल रही है। और जब तक जेईई मेंस का एग्ज़ाम होगा या बाकी सारे एग्ज़ाम जब तक होते रहेंगे तो आपके लिए ही हेल्पफुल है और आपके जो यंगर्स वन जो ब्रदर्स हैं उनके लिए भी कहीं ना कहीं ये हेल्पफुल होगा। तो आप चाहें तो सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं एक नॉलेजफुल चैनल ही ये है। तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, अपनों और अपनों के साथ शेयर कीजिए। और चलिए अब आते हैं मेन टॉपिक पे। तो मैं पहले कुछ बता देता हूँ तो कहाँ कहाँ पे एप्लीकेशन ओपन है अभी। N double I T university, Chandigarh university, A triple E, L P U, G D G, J double I T Noida, C U C E T, A I T, L P U Jalandhar और जी डी गोयनका जैसे कॉलेजों में अभी एप्लीकेशन ओपन है। तो अगर आप यहाँ पे अप्लाई करना चाहते हैं तो आप अभी भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे एप्लीकेशन अभी ओपन चल रही है। इनके बारे में डिटेल वीडियो मैं कुछ टाइम पे बनाऊंगा, लेकिन अभी अगर आप अप्लाई करना चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइज़ मुझे ऐसा तो सबसे पहले मैं बता दूं कि आपको सबसे पहले ये पता होना चाहिए, क्योंकि मेरे को बहुत सारे बच्चों से पता चला कि उन्होंने बस ब्रांच ले ली है। सीएस क्यों ली है? क्योंकि सब सीएस ले रहे हैं और सीएस का क्रेज़ है। देखिए एक बात तो ये ठीक है, एक पॉइंट ये ठीक है, लेकिन एट the mean time आपको कुछ और बहुत सारे फैक्टर्स आपको देखने पड़ेंगे। तो सबसे पहले ये चीज़ है कि अगर आप कोई भी ब्रांच ले रहे हैं तो आपका इंटरेस्ट और आपकी स्किल उसमें होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एक इंटरेस्ट अगर आपने सी प्लस प्लस या सॉरी सी ले ली है और लेटर ऑन आपको लगता है कि यार कोडिंग से बोरिंग चीज़ तो कोई है ही नहीं, मैं तो बिल्कुल बोर हो जाता हूँ कोडिंग करके, या अब मुझे कंप्यूटर साइंस में इंटरेस्ट नहीं आ रहा है, तो फिर वहाँ पे ब्रांच चेंज के जो ऑप्शन है वो बहुत कम हो जाते हैं। तो आपको अभी से ये ध्यान रखना है कि आपको खुद को ज़्यादा बेहतर जानते हैं, तो सबसे पहले आप ब्रांच को एनालिसिस कीजिए कि आपका ब्रांच में इंटरेस्ट है कि नहीं। अब ब्रांच में जब आपने देख लिया है तो सबसे पहले बोलेंगे भैया ब्रांचेस हैं इतनी सारी कि साला समझ में नहीं आ रहा कि पढ़ें क्या पढ़ें, कि मतलब क्या पढ़ाएंगे। तो देखिए मणिपाल की वेबसाइट पे अगर आप जाएंगे, इसीलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि सबसे पहले आप वेबसाइट को बहुत अच्छे से स्टडी कीजिए। हालांकि मणिपाल की वेबसाइट सबसे घटिया, सबसे वाहियात वेबसाइट है, मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं है, लेकिन मैंने बड़ी मेहनत से ये लिस्ट ढूंढी है कि जहाँ पे ये लिखा हुआ है कि मणिपाल बीटेक में जो वो पढ़ाया जाएगा वहाँ पे हर सब्जेक्ट में क्या आपको पढ़ाया जाएगा, क्या उसका स्कोप है, क्या उसका ओवरव्यू है, वो सारी चीज़ें वहाँ पे उन्होंने मेंशन की हुई है। प्रोग्राम एजुकेशन का ऑब्जेक्टिव क्या है, प्रोग्राम का आउटकम क्या आएगा, ये सारी चीज़ें, करियर अपॉर्चुनिटीज़ क्या हैं और प्रोग्राम स्पेसिफिक आउटकम्स और ऑन आउटलाइन और मैकेट्रॉनिक्स में आपको क्या-क्या लगभग पढ़ाया जाएगा, कितने साल का ये है ड्यूरेशन, वो सारी चीज़ें वहाँ पे लिखी हुई हैं। तो आपको ये आइडिया लग जाएगा कि जो भी आप ब्रांच ले रहे हैं वो ब्रांच में आपको पढ़ना क्या है, आपको क्या पढ़ाया जाएगा और किस तरीके से पूरा सेशन चलने वाला है, तो जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। पहली चीज़ ये हो गई। दूसरा, आप उसके स्कोप को देखिए, जो ब्रांच आप ले रहे हैं उसमें तो दूसरा खैर स्कोप भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। तीसरा एक इंपॉर्टेंट पार्ट ये है कि आपको ये पता होना चाहिए कि आप बीटेक कर क्यों रहे हैं। देखिए इसमें ये किया है कि बहुत सारे बच्चे अब ऐसे हैं कि जिनको सिर्फ बीटेक की डिग्री चाहिए, उनको प्लेसमेंट से कोई मतलब नहीं है, they are rich rich, उनको by the end of the time अपना फैमिली बिजनेस ही संभालना है। तो ऐसे बच्चों को मैं कहूँगा कि ऐसे बच्चे जिनको अपना फैमिली बिजनेस संभालना है वो अपने बिजनेस से रिलेटेड ही ब्रांच लें, क्योंकि अगर आपके फादर अगर कंप्यूटर साइंस इंजीनियर हैं तो फिर अगर आपको बहुत अच्छे कॉलेज में अगर सीएस नहीं मिल रही है तो थोड़े लोअर कॉलेज में जाके भी आप सीएस ले सकते हैं, क्योंकि your father had gone through that journey already, so he will be a helping hand for you in the upcoming future. समझ गए होंगे होपफुली आप लोग मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो आपके फादर ने अगर एक कोई ब्रांच ली हुई है और if he is an engineer, तो जो भी ब्रांच उन्होंने ली है आप उस ब्रांच में ज़्यादा अगर इंटरेस्ट, इंटरेस्ट इंटरेस्ट ठीक है, लेकिन कहीं ना कहीं जो फादर का जो हेल्पिंग हैंड होगा वो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा, या आपके खुद के बड़े भैया हैं या आपके कोई बहुत क्लोज जो भैया हैं वो आपकी हेल्प कर सकते हैं, तो वो ब्रांच आप ले सकते हैं।
साथ ही साथ आपको एक चीज़ और एनालिसिस करनी पड़ती है कि आपके कॉन्टैक्ट्स क्या हैं, क्योंकि आपको ये पता है कि प्राइवेट सेक्टर्स में बिना कॉन्टैक्ट्स is like पानी बिना मछली वाली बात है। आपके जितने अच्छे कॉन्टैक्ट्स हैं, मतलब आपके फादर हैं उनके कितने अच्छे कॉन्टैक्ट्स हैं, नेटवर्क हैं, या आपके बड़े भैया हैं उनके नेटवर्क्स क्या-क्या हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो जब आप कॉलेज जाएंगे तो आपको वहाँ पे अपना नेटवर्क बनाना है। अब वो नेटवर्क आप कैसे बनाते हैं उससे आप समझदार हैं, वो आप जानते हैं, लेकिन आपको अपना नेटवर्क बिल्ड करना है। आपको कुछ ऐसे फ्रेंड्स बनाने हैं। देखो फ्रेंड्स, देखो यार फ्रेंड्स के साथ साथ आपका बेनिफिट जुड़ा हुआ होता है, या तो उनकी थिंकिंग मिलती है या कहीं ना कहीं उन दोनों का आपस में पर्सनल म्यूचुअल इंटरेस्ट होता है। लेकिन देखिए कहीं ना कहीं ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जब आप कॉलेज जाएं तो कुछ अच्छे दोस्त बनाएं जो लाइफ लॉन्ग आपके साथ दें, आपका काम आ जाए, ऐसे फ्रेंड्स। अब देखिए बहुत सारे बच्चे कहेंगे भैया दोस्ती में फ्रेंडशिप नहीं देखी जाती, तो guys you are not mature enough to understand this talk. You should go and watch Tekken 4 और you should go and play PS4 again. Bye bye guys, ध्यान रखिए अपना और अपनों का। जय हिंद, जय भारत।